Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए उत्तराखंड ज्ञानकोश भाग 16 है, इसमें देखेंगे आज प वर्ण से शुरू होने वाले सभी महत्वपूर्ण शब्दों को। देखिए उत्तराखंड ज्ञानकोश एक महत्वपूर्ण सीरीज है आपके लिए, सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। लाइक उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक हो, लोअर पीएससी प्रारंभिक या उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की कोई भी परीक्षा हो, वहाँ पे ये काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए साबित होगी। और साथ ही इस सीरीज़ में आप जान पाएंगे उत्तराखंड के जो पारंपरिक शब्द हैं, साथ ही उत्तराखंड के जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनको एक हिसाब से समेट कर ज्ञानकोश में रखा जाता है। तो कहीं ना कहीं जो ज्ञानकोश है, इंसाइक्लोपीडिया है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण एक आ, सीरीज़ है, तो इसको बिल्कुल भी मिस ना करें। तो चलिए देखते हैं प वर्ण से शुरू होने वाले महत्वपूर्ण शब्द। तो सबसे पहले इसमें है देखिए पंचेश्वर। तो पंचेश्वर एक प्लेस है जो कि पिथौरागढ़ चंपावत के बीच में स्थित है और पंचेश्वर में एक देवालय भी स्थित है, मंदिर है यहाँ पे। और पंचेश्वर इसलिए सुर्खियों में है क्योंकि यहीं पर एक मेगा डैम प्रोजेक्ट यहाँ पे प्रस्तावित है। भारत और नेपाल की ये संयुक्त परियोजना होगी, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो भारत नेपाल की संयुक्त परियोजना होगी। अगर ये परियोजना बन जाती है तो ये उत्तराखंड की सबसे बड़ी परियोजना होगी। लगभग 6000 मेगावाट से ऊपर की ये परियोजना है और टिहरी डैम से तो काफ़ी बड़ा ये डैम होगा। तो ध्यान रखना है पंचेश्वर बांध किन दो देशों के बीच प्रस्तावित है? भारत और नेपाल के बीच में, ठीक है। अगला देखिए पटरंगवाली। तो पटरंगवाली का मैंने उल्लेख किया था चंद वंश में। देखिए Unacademy लर्निंग ऐप पर मैंने चंद वंश, उसके साथ साथ पंवार वंश और गोरखा शासन का कोर्स कंप्लीट कर दिया है। तो आप Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड कीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है अपनी Unacademy प्रोफाइल का, वहाँ पर विजिट कर कर इन सभी कोर्सेज का लाभ उठाएं। तो पटरंगवाली क्या था? देखिए जब चंद शासकों ने रेशम का कारखाना लगाया था अल्मोड़ा में, ठीक है, तो रेशम का कारखाना लगाने के बाद ये बोला गया कि रेशम का उत्पादन अच्छा होता है अगर राज्य में अफवाहें फैलाई जाएं, ठीक है। तो इन्हीं अफवाहों को उसमें पटरंगवाली कहा जाता था चंद शासन काल में, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे। तो झूठ बोलने पे बोला जाता था कि रेशम का जो कारोबार है ये फलेगा फूलेगा, इसलिए पटरंगवाली जो ये शब्द है या पटरंगवाली जो घटनाएं हैं वो अल्मोड़ा में आम हो गई थी उस समय पे। और देखिए रेशम का कारखाना अल्मोड़ा में किसने लगाया था ये मैं आपको वन लाइनर में भी बता चुका हूँ, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि किस चंद शासक ने रेशम का कारखाना स्थापित किया था। नेक्स्ट देखिए पवाड़ा। तो पवाड़े देखिए गढ़वाल क्षेत्रों में जो वीर थे, जो साहसी लोग थे, जिन्होंने बड़े बड़े युद्ध किए, वीरगति को प्राप्त हुए और देवताओं की स्तुति में जो गाथा गीत गाए जाते हैं उनको ही बोला जाता है पवाड़ा। अगला देखिए परगना। तो परगना आप पढ़ चुके हैं, चंद वंश में पढ़ चुके हैं, साथ ही पंवार वंश में भी इसका उल्लेख हुआ है। तो जिले की अन्यतम प्रशासनिक इकाई को ही परगना कहा जाता था। जैसे जिले की आज की बात करूँ मैं, अन्यतम प्रशासनिक इकाई क्या होती है? तहसील हो गई, ब्लॉक हो गए, वैसे ही जिले की अन्यतम प्रशासनिक इकाई को परगना कहा जाता है।
नेक्स्ट देखिए प्रतापनगर। तो प्रतापनगर एक खूबसूरत प्लेस है और प्रतापनगर की स्थापना की थी 1877 में महाराजा प्रताप शाह ने। देखिए टिहरी क्षेत्र में गर्मियाँ काफ़ी, गर्मी में काफ़ी मौसम गर्म हो जाता था, तो इसको देखते हुए गर्मा मतलब ग्रीष्म अवकाश हेतु प्रताप शाह ने प्रतापनगर की स्थापना की थी और ग्रीष्म ऋतु में ये लोग यहीं पर जाकर टाइम स्पेंड करते थे। अगला देखिए प्रयाग। तो प्रयाग जो शब्द है उत्तराखंड में ये दो सरिताओं के संगम के लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो दो सरिताओं के संगम को उत्तराखंड में प्रयाग कहा जाता है और उत्तराखंड फेमस है अपने पंच प्रयाग के लिए। वैसे तो उत्तराखंड में कई प्रयाग हैं, लेकिन स्पेशली पंच प्रयाग के लिए उत्तराखंड जाना जाता है। तो ये पंच प्रयाग कौन कौन से हैं? पहला है देवप्रयाग, जहाँ पर अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है और यहीं से गंगा का नामकरण होता है। रुद्रप्रयाग अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है। कर्णप्रयाग अलकनंदा और पिंडर नदी का संगम होता है। नंद प्रयाग में अलकनंदा और नंदाकिनी नदी का संगम होता है। और पांचवा है विष्णु प्रयाग, यहाँ पे अलकनंदा, धौलीगंगा पश्चिमी और विष्णु गंगा का संगम होता है। नेक्स्ट देखिए परशुराम मंदिर। तो परशुराम जी को समर्पित आपने पढ़ा ही होगा, परशुराम जी काफ़ी जल्दी उन्हें क्रोध आ जाता था, ठीक है। और परशुराम जी से संबंधित यह प्रसिद्ध मंदिर उत्तरकाशी के जिला मुख्यालय के निकट ही स्थित है। तो आपने बेसिक लोकेशन याद रखनी है, परशुराम मंदिर कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी जनपद में। नेक्स्ट देखिए पलेठी। एक तो आपने सूर्य मंदिर पढ़ा है, ठीक है, जो कि कटारमल में है, अल्मोड़ा में। वैसे ही देखिए गढ़वाल में भी स्थित है पलेठी मंदिर। पलेठी का सूर्य मंदिर इसको बोलते हैं, सूर्य भगवान को समर्पित है ये। देवप्रयाग से कुछ डिस्टेंस पे स्थित है और इस सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था राजा कल्याण वर्मन ने। ध्यान रखेंगे, पलेठी सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया? राजा कल्याण वर्मन ने। नेक्स्ट देखिए पंवाली कांठा बुग्याल। तो पंवाली कांठा बुग्याल एक खूबसूरत रमणीक प्लेस है और इसकी लोकेशन है त्रिजुगी नारायण मंदिर, जो कि जाना जाता है शिव पार्वती के विवाह स्थल के रूप में। तो त्रिजुगी नारायण मंदिर के निकट ही पंवाली बुग्याल स्थित है। नेक्स्ट देखिए पाखा। तो पाखा क्या था? मध्यकालीन उत्तराखंड में नदी पार करने का परंपरागत साधन था ये, ठीक है। तो जैसे आज वर्तमान समय में हम ट्यूब, टायर या लाइफ जैकेट होते हैं, इनकी मदद से नदी पार करते हैं, वैसे ही मध्यकालीन उत्तराखंड में नदी पार करने के लिए तुमड़ी, तुमड़ी जैसी लौकी होती है, लौकी, लौकी के आकार का ही एक सब्जी होती है तुमड़ी, ठीक है। उस तुमड़ी को सुखाया जाता था, खोखली होती है वो, ठीक है, सूखने के बाद खोखली हो जाती है। अगर लौकी को भी देखा आपने देखा होगा, पर्वतीय घरों के जो आ, स्लेट वाले घर होते हैं उनकी छतों पे कद्दू और उसके साथ साथ आपने देखा होगा लौकी वगैरह सुखाए जाते हैं। तो ऐसे ही तुमड़ी होती थी, उस तुमड़ी को सुखाया जाता था, खोखली होती थी बीच में, तो उन तुमड़ियों को फिर आपस में बांधा जाता था, दो तीन चार पाँच तुमड़ियों को आपस में बांध कर एक बेड़ा जैसा बनाया जाता था, उस बेड़े से नदी पार की जाती थी, ठीक है। वो अंदर से खोखली होती थी तो डूबती नहीं थी, तो इसी को पाखा कहा जाता था मध्यकालीन उत्तराखंड में। नेक्स्ट देखिए पाखू। तो पाखू पिथौरागढ़ जनपद में एक छोटा सा कस्बा है और इसी पाखू के निकट स्थित है कुमाऊं क्षेत्र में न्याय की देवी के नाम से मशहूर कोटगाड़ी देवी का मंदिर। ध्यान रखेंगे कोटगाड़ी मंदिर जिसे न्याय की देवी कहा जाता है, इसका, इसकी बेसिक लोकेशन है पाखू नामक कस्बे में पिथौरागढ़ जनपद में।
अगला देखिए पागल नाला। तो पागल नाला ये नीति घाटी में स्थित है, ध्यान रखेंगे। पागल नाला कहाँ स्थित है? नीति घाटी के मन्नारी गांव में। अब इसको पागल नाला क्यों बोला जाता है? क्योंकि पागल नाला इसलिए बोला जाता है इसको, ये ग्लेशियर के निकट से निकलने वाला नाला है और इस नाले में कभी भी जल स्तर कम या ज़्यादा हो जाता है, अचानक इसमें पानी बढ़ जाता है और कई बार कई लोग इसमें काल कलवित हुए हैं पानी बढ़ने की वजह से, इसलिए इस नाले को पागल नाला बोला जाता है। नेक्स्ट है देखिए पांचोई लोकोत्सव। तो पांचोई लोकोत्सव जौनसार में चार दिन पूर्व लगता है, सप्तमी के दिन, ठीक है। तो सप्तमी से चार दिन पूर्व पांचोई का मेला लगता है, कहाँ पे लगता है? जौनसार क्षेत्र देहरादून में। अगला है पांडुकेश्वर। तो पांडुकेश्वर का देवस्थल जो है वो चमोली जनपद में स्थित है। तो पूर्व एग्जामों में पूछा गया है पांडुकेश्वर जो देवस्थल है कहाँ लोकेटेड है, तो इसकी लोकेशन है चमोली जनपद में। अगला देखिए पांडु खोली। तो पांडु खोली ये एक प्लेस है, ये कुमाऊं मंडल के अल्मोड़ा में स्थित एक काफ़ी रमणीक प्लेस है, काफ़ी लुभावना स्थल है। और यहाँ पर पांडु खोली इसलिए भी फेमस है कि भगवान मदमहेश्वर को समर्पित एक देवालय भी है इसी प्लेस पर, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि कुमाऊं क्षेत्र के किस स्थान पर भगवान मदमहेश्वर को समर्पित एक देवालय है, तो यह है पांडु खोली अल्मोड़ा। नेक्स्ट देखिए पाताल भुवनेश्वर। तो पाताल भुवनेश्वर कुमाऊं क्षेत्र की एक मशहूर और रहस्यमयी गुफा है। काफ़ी यहाँ पे विजिटर आते हैं प्रतिवर्ष इस गुफा के दर्शन करने हेतु, ठीक है। तो गंगोली हाट कस्बे में मंदिर है, पहले तो एक माँ हाट कालिका मंदिर, ठीक है। हाट कालिका मंदिर से लगभग पंद्रह किलोमीटर की डिस्टेंस पे स्थित है पाताल भुवनेश्वर गुफा। तो पाताल भुवनेश्वर गुफा देखिए, यहाँ पे अगर आप विजिट करेंगे इस गुफा के अंदर आपको काफ़ी रहस्यमयी चीज़ें देखने को मिलेंगी, लाइक तैंतीस कोटि देवी देवता यहाँ पे देखने को मिलेंगे, प्राकृतिक शिवलिंग यहाँ पे देखने को मिलेगा, गणेश जी की मूर्ति प्राकृतिक देखने को मिलेगी, सप्तऋषि कुंड यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो जो गुफा है, गुफा के अंदर निरंतर पानी रिसाव के कारण ऐसी ऐसी आकृतियाँ बनी हैं जो कि जीवंत लगती हैं, इसलिए पाताल भुवनेश्वर गुफा काफ़ी फेमस है। तो आपको लोकेशन याद रखनी है, पाताल भुवनेश्वर गंगोली हाट में है। जनपद पूछा जाता है तो पिथौरागढ़ जनपद में, और ये एक प्राकृतिक गुफा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पाथा। तो पाथा कई बार डिस्कस कर चुके हैं हम पूर्व वीडियो में भी, वन लाइनर में भी। गढ़वाल क्षेत्र में अन्न मापन का एक परिमाण था पाथा, जहाँ पर एक पाथा होता था लगभग दो किलोग्राम के, ठीक है, एक पाथा बराबर दो किलोग्राम। अगला देखिए पाला बिसाऊ। तो पाला बिसाऊ क्या था? टिहरी रियासत में प्रजा पर आरोपित एक टैक्स था, ठीक है, ध्यान रखेंगे, एक सिंपली टैक्स था ये, और इसको पाला बिसाऊ कहा जाता था। तो क्वेश्चन बन सकता है कि पंवार शासनकाल में पाला बिसाऊ क्या था, तो ये एक कर था, टैक्स था। अगला है पावनेश्वर। तो पावनेश्वर नाम से प्रसिद्ध यह वास्तुकला का उदाहरण वाला मंदिर अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। ध्यान रखेंगे मंदिर उतना फेमस नहीं है, लेकिन मंदिर की जो वास्तुकला है उसके लिए ये मंदिर काफ़ी फेमस है। अल्मोड़ा में इसकी लोकेशन है।
नेक्स्ट है देखिए पिंडारी ग्लेशियर। तो पिंडारी ग्लेशियर इसकी लोकेशन है बेसिक बागेश्वर में और काफ़ी मशहूर है ये पिंडारी ग्लेशियर, क्योंकि ट्रैकिंग के लिए भी काफ़ी ये अनुकूल है, काफ़ी लोग यहाँ पे ट्रैकिंग हेतु जाते हैं। और इस ग्लेशियर यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट आपको मिल गया, देखिए किसी भी बुक्स में आपको नहीं मिलेगा ये देखने को, काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट है। पिंडारी ग्लेशियर की खोज किसने की थी? तो इस ग्लेशियर की खोज मिस्टर मडेन ने की थी 1846 में। ध्यान रखेंगे मिस्टर मडेन नामक व्यक्ति ने 1846 में पिंडारी ग्लेशियर खोजा था। अगला देखिए पिथौरागढ़। तो पिथौरागढ़ एक जनपद है उत्तराखंड राज्य का। सौर घाटी के नाम से प्रसिद्ध ये जनपद, इसका गठन हुआ था 24 फरवरी 1960 को। सीमांत जनपद है और उत्तराखंड राज्य का एकमात्र ऐसा जनपद है जो दो इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है। उत्तर में बात करें तो ये बॉर्डर शेयर करता है तिब्बत चीन से और पूर्व में ये अपना बॉर्डर शेयर करता है नेपाल से, ठीक है। तो उत्तराखंड राज्य का एक ही जिला है जो दो देशों से लगा हुआ है, नेपाल और तिब्बत से, वो पिथौरागढ़ है। इसका उपनाम है सौर घाटी और इसको मिनी कश्मीर भी कहा जाता है, ठीक है। तो छोटा कश्मीर इसका उपनाम है पिथौरागढ़ का। पिथौरागढ़ में ही एक गोरखाकालीन किला है, बाउलकीगढ़ जिसको बोलते हैं, और लंदन फोर्ट भी उसका नाम है और हाल में ही अब उसका नाम सौरगढ़ रखा गया है, ठीक है। तो ये एक किला है जो कि पिथौरागढ़ में स्थित है। इसके साथ साथ पिथौरागढ़ में अन्य महत्वपूर्ण रमणीय स्थल हैं, जैसे यहाँ पे मोस्टमानू मंदिर काफ़ी फेमस है, उसके साथ साथ यहाँ पे थलकेदार मंदिर काफ़ी फेमस है और अन्य काफ़ी महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल देखने को मिलते हैं पिथौरागढ़ जनपद में। नेक्स्ट है देखिए पिननाथ, ठीक है। पिननाथ नामक जो देवालय है ये अल्मोड़ा जनपद में स्थित है और जो ये पिननाथ मंदिर है ये बेसिकली भगवान शिव को समर्पित है। ध्यान रखेंगे भगवान शिव को समर्पित है, पिननाथ अल्मोड़ा में लोकेटेड है। नेक्स्ट है देखिए पिरान ए कलियर। तो पिरान ए कलियर ये दरगाह है, रुड़की में इसकी लोकेशन है। हजरत साबिर साहब की दरगाह के रूप में प्रसिद्ध है पिरान ए कलियर। कई बार एग्जाम में पूछा गया कि पिरान ए कलियर कहाँ स्थित है, पिरान ए कलियर की लोकेशन कहाँ पे है, तो ये रुड़की में स्थित है। रुड़की जो कि हरिद्वार जनपद के अंतर्गत आता है, एक महानगर है रुड़की, ठीक है। रुड़की में अन्य महत्वपूर्ण जैसे प्लेस की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आईआईटी है, यहाँ पे बंगाल इंजीनियर्स की एक कोर है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण नगर है उत्तराखंड राज्य का रुड़की। यहीं पे है पिराने कलियर और इसी पिराने कलियर पर उर्स मेला आयोजित होता है। अगला देखिए पूर्णागिरी। तो पूर्णागिरी धाम काफ़ी महत्वपूर्ण धाम है कुमाऊं मंडल का और पूर्णागिरी धाम की लोकेशन है टनकपुर शहर से कुछ डिस्टेंस पे स्थित है। ये चंपावत जनपद के अंतर्गत आता है पूर्णागिरी, ठीक है। और पूर्णागिरी सिद्धपीठ नाम से ये फेमस है, माँ पूर्णागिरी को समर्पित है। और नवरात्र जो ये सीज़न अभी ख़त्म हुआ नवरात्र का हाल में ही, इस सीज़न में यहाँ पे काफ़ी भीड़ रहती है, मतलब लाखों श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं। इस मंदिर के प्रति उनकी काफ़ी आस्था है और काफ़ी ऊंची पहाड़ी पर ये मंदिर स्थित है। और देखिए पूर्णागिरी मंदिर पहुंचने से पूर्व ही रास्ते में एक मंदिर है जिसका नाम झूठा मंदिर है, जो कि हम झौ मोंगे में डिस्कस कर चुके हैं। इस मंदिर का नाम झूठा मंदिर इसलिए पड़ा क्योंकि एक सेठ व्यापारी पूर्णागिरी मंदिर में आया था उसने यहाँ पर मन्नत मांगी थी और बोला था कि अगर मेरी मन्नत पूरी होगी तो मैं यहाँ पे सोने का एक मंदिर चढ़ाऊँगा। उस व्यापारी की मन्नत पूरी हो जाती है, लेकिन वह लालच में आकर सोने के मंदिर की जगह तांबे का मंदिर बनाता है और उस पर बाहर से सोने की पेंट कर देता है, ठीक है, तो सोने का रंग चढ़ा देता है। और जैसे ही वो मंदिर लेकर पूर्णागिरी जा रहा था तो रास्ते में उसे थकान लगी और वहाँ पे बैठ गया वो, और मंदिर को भी उसने वहाँ पे रख दिया। तो कालांतर में वो मंदिर वहीं पे स्थापित हो गया। उसके बाद वो उठा ही नहीं पाया उस मंदिर को, क्योंकि उसने कहीं ना कहीं फ्रॉड किया था। तो भगवान की शक्तियाँ होती हैं, उत्तराखंड देवभूमि है, देवीय शक्तियाँ यहाँ पे हैं, तो झूठा मंदिर वहीं पे स्थापित हो गया। और कालांतर में क्योंकि उस सेठ ने झूठ वाले काम किए थे, इसलिए इसका संभवत नाम पड़ गया झूठा मंदिर। नेक्स्ट देखिए पेटसाल। तो पेटसाल एक ऐतिहासिक प्लेस है, लाइक जैसे लाखू उडियार है, गोरखिया उडियार है चमोली का, तो इसी की तरह पेटसाल भी अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। और यहाँ पर शैल चित्र काफ़ी देखने को मिलते हैं और साथ ही कप मार्क्स भी मिलते हैं, ठीक है। तो शैल चित्र और कप मार्क्स के लिए प्रसिद्ध है ये प्लेस पेटसाल। नेक्स्ट देखिए पोखू। तो पोखू देवता आपने सुना होगा, तो पोखू देवता ये काफ़ी एक महत्वपूर्ण और लोक देवता हैं गढ़वाल रीजन के, ठीक है, खासकर जनजातीय क्षेत्रों में काफ़ी बहुमान्य देवता हैं पोखू देवता। तो ध्यान रखेंगे पोखू देवता स्पेशली गढ़वाल रीजन में। अगला देखिए पौड़ी गढ़वाल। तो इस नाम से तो कौन विदित नहीं है, मैंने उत्तराखंड जिला दर्शन में पौड़ी गढ़वाल की पूरी वीडियो दी है आपको, तो यहाँ पे संक्षिप्त जानेंगे थोड़ा। देखिए पौड़ी गढ़वाल ब्रिटिश गढ़वाल के मुख्यालय के रूप में पौड़ी की स्थापना हुई थी 1840 में। उसके बाद पौड़ी का काफ़ी अच्छा खासा विकास हुआ और वर्तमान समय की भी बात करें तो पौड़ी गढ़वाल जो है वो मुख्यालय है गढ़वाल मंडल का भी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो जैसे कुमाऊं मंडल का मुख्यालय नैनीताल में है, वैसे ही गढ़वाल मंडल का मुख्यालय पौड़ी गढ़वाल जनपद है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पौड़ा नृत्य। तो पौड़ा नृत्य एक पारंपरिक नृत्य है भोटिया समुदाय का। खासकर जब विवाह का उत्सव होता है, विवाह के समय भोटिया समुदाय के लोग क्या करते हैं, हाथ में रुमाल लेकर डांस करते हैं और हाथ में रुमाल लेकर डांस करने की इस विधा को ही पौड़ा नृत्य कहा जाता है। ध्यान रखेंगे, काफ़ी अच्छा और इंटरेस्टिंग ये डांस लगता है देखने में, अगर आपने कभी देखा हो तो। तो आपको सिंपली याद रखना है पौड़ा नृत्य किस समुदाय में प्रचलित है, भोटिया या सौका समुदाय में। तो गाइज़ ये था आज उत्तराखंड ज्ञानकोश भाग 16, जहाँ पे प वर्ण से शुरू होने वाले सभी महत्वपूर्ण शब्दों का हमने यहाँ पे जिक्र किया, संक्षिप्त चर्चा भी की और ऐसे ही ये कारवां आगे बढ़ते रहेगा। आप लोगों का सपोर्ट भी ज़रूरी है। देखिए काफ़ी मेहनत से एक वीडियो तैयार होती है, कंटेंट तैयार करने में और वीडियो तैयार करने में काफ़ी समय लगता है। तो आप लोग भी प्लीज़ थोड़ा शेयर करें, लाइक ज़रूर करें यार, कम से कम शेयर ना भी करते हैं तो लाइक तो करें। आपका एक लाइक कहीं ना कहीं मेरे लिए बनता है, मेरी मेहनत के लिए आपका एक लाइक काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें जो नए लोग हैं चैनल पर। और जल्दी ही आपको बड़ा अच्छा यहाँ पर कंटेंट अभी मिलने वाला है आगामी परीक्षाओं हेतु। तो बने रहिए आपके अपने चैनल Devbhoomi Career Point पे। So thank you for watching guys, जल्दी ही मिलते हैं, अपना ध्यान रखिएगा, टेक केयर, बाय बाय।